Hello guys, welcome once again to our platform that is Career Wave. और आज एक जबरदस्त जानकारी के साथ में है। Although I have already updated in the like community post in the on the YouTube as well as on Telegram. तो सोशल मीडिया पे तो हमने खबर पहले से पोस्ट कर दी है कि इसके बारे में कि हाँ कॉमन कैडर का सेकंड लिस्ट आया है। Although you guys must be noticing that कि हाँ इसमें कुछ ऑब्जर्वेशनल चीजें चल रही थी, कई सारी चीजें चर्चाएं चल रही थी, इसको लेकर के लग रहा था कि minimum of three months would be there until unless the next vacancy should be released. तो एक प्रॉपर जानकारी के साथ में कि AAI ATC का क्या अपडेट है, जो साउदर्न रीजन के थे उनका क्या अपडेट है, गेट 2024 के आधार पर या 2024 जो VACANCY आई थी गेट के बेसिस पे उसका क्या अपडेट है, जो कि आज ही अभी भी थोड़ी देर पहले खबर आई, और साउदर्न रीजन का जो office assistant and fire services का था उसका भी। यानी इन नट सेल हम लोग देखेंगे किस तरीके से चार टीम जबरदस्त से जबरदस्त रिस्पॉन्स बैक टू बैक देती जा रही है, डेली वाइज कुछ ना कुछ अपडेट मिल रहा है, तो उससे क्या क्या कयास लगाए जा रहे हैं और क्या क्या उम्मीदें हैं, एक नट सेल में देखते हैं। तो पहली चीज तो यह है कि सेकंड लिस्ट आपकी रिलीज हुई है किसकी, कॉमन कैडर की। और जिन लोग को नहीं पता कॉमन कैडर क्या था, कॉमन कैडर वो जॉब था एआई का जिसमें तेरह लाख की सैलरी है ना, CTC, for anyone who is just graduate, कोई भी जो ग्रेजुएट हो, पास हो, खाली क्वालिफाइड हो, उसको एक सिंपल सा एग्जाम देना था और इस तरह की जॉब थी। ऑल्दो इसमें बहुत सारे कैंडिडेट अपीयर किए थे, इसका कट ऑफ थोड़ा हाई गया था, लेकिन जो सेकंड लिस्ट की कट ऑफ आई है वो काफी सरप्राइजिंगली लो है। जैसे अगर आप देखेंगे सेकंड लिस्ट के बारे में तो यहाँ पे क्या हुआ था, चौदह पंद्रह अक्टूबर 2023 को एग्जाम हुआ था and we were running the successful courses. बहुत सारे बच्चे उसमें सेलेक्ट हुए, ज्यादातर लोगों से हम कनेक्ट किए, ज्यादातर लोगों से कनेक्ट नहीं कर पाए। Reason behind the fact is कि चौदह पंद्रह को जब इसका एग्जाम चल रहा था तो चौदह पंद्रह में ही ATC AI की नोटिफिकेशन आ चुकी थी और हम लोग उसमें इंगेज हो गए थे। शॉर्ट शॉर्ट स्टाफ और वर्कलोड ज्यादा, क्योंकि सिलेक्शन उसमें देना था। हमें पता था कि कॉमन कैडर में हम लोग बहुत बढ़िया प्रेडिक्शन नहीं रख पाए पेपर का, प्रेडिक्शन ऑलमोस्ट 99% तक ट्रू थी, लेकिन बहुत सारी चीजों में हम लोग प्रिपेयर्ड नहीं थे क्योंकि वो फर्स्ट टाइम VACANCY था, लेकिन हम उसको कंपनसेट करना चाह रहे थे aai atc से, और जो कि ATC vacancy में सिलेक्शन को देख करके लगा। अच्छा, जुकाम मुझे है तो माफ करिएगा जहां भी साउंड में थोड़ी सी गड़बड़ लगेगी, है ना, तो extremely sorry in advance. Next thing, document verification इसका सेकंड से इलेवन जनवरी तक चला। की इंफॉर्मेशन ये है, 56 कैंडिडेट बुलाए गए हैं सेकंड लिस्ट में, कितने, छप्पन बुलाए गए हैं कुल मिला जुला के, और उनको कम्युनिकेशन भी हो उनसे किया जाएगा via email. Cut off mark को लेकर के बड़ी चिंता है सबको कि भाई ओबीसी से कम कैसे हो गया, 119 है और ओबीसी का 126 है, ईडब्ल्यूएस का 126 है। ध्यान रहे कि जितने भी कैंडिडेट्स ड्रॉप करते हैं, जैसे आपने देखा कि ATC में, ATC वाले एग्जाम में लगभग 90 बच्चों ने, समझ रहे हैं बात, छोटी संख्या नहीं है, 700 में से 90 लोग, ऑलमोस्ट 20% बच्चों ने डीवी स्किप कर दिया। तो आप देखोगे यूआर के जो कैंडिडेट्स होते हैं उनके अगर इतने नंबर अच्छे आ सकते हैं तो इसका मतलब ये रहता है कि वो मल्टीपल एग्जाम देते रहते हैं। जैसे हमारा भांजा, हमारा भा-, एक छोटा भतीजा है जैसे मतलब शिवेंद्र, वो भी देखिएगा दो जॉब, अ, क्वालिफाई करा, मतलब कुल मिला जुला के हमारे पास में छः सात कैंडिडेट ऐसे रहे अभी के टाइम पे जो कनेक्ट में है कि वो अलग अलग वैकेंसीज में चले गए, यानी कि वो ATC का डीवी कुछ ने दिया भी था, कुछ ने स्किप कर दिया कि हम नहीं देंगे सर, वही ज्वाइन करेंगे।
तो कुल मिला जुला के बात यह है कि काफ़ी लोग डीवी स्किप कर देते हैं, तो उससे क्या होता है, वो ज़्यादातर कैंडिडेट जो डीवी स्किप कर रहे होते हैं वो ज़्यादातर ओपन कैटेगरी से होते हैं। आप देखोगे जो ओपन कैटेगरी है, ओपन कैटेगरी में पहले वाले राउंड में काफ़ी रिजर्व कैटेगरी वाले बच्चे भी अगर अच्छा स्कोर करते हैं तो ओपन कैटेगरी में ही काउंट जाते हैं, यानी उनकी वाली सीटों में अब सेकंड लिस्ट में बढ़ोतरी के चांसेस नहीं रहते। लेकिन हाँ, जो ओपन कैटेगरी वाले बच्चे हैं, क्योंकि अगर वो वहां से मिसप्लेस होंगे तो उनकी जगह कौन लेगा, ओपन कैटेगरी वाला ही लेता है। इसलिए किसी भी वैकेंसी में अगर सेकंड लिस्ट कभी भी आती है तो उसमें हमेशा ओपन कैटेगरी की कट ऑफ कम रहती है, यानी सेकंड लिस्ट में सब ज़्यादा चांसेस बनते हैं कि ओपन कैटेगरी वाला बच्चा क्वालिफाई होगा, ठीक है, क्योंकि उनकी सीटें खाली रह जाती हैं। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि ओपन कैटेगरी का कट ऑफ हमेशा कम आता है, इसमें कोई दुविधा वाली बात नहीं है कि अरे ऐसे कैसे हो गया, आरोप प्रत्यारोप वाली बात नहीं है, ये लॉजिकल चीज़ें हैं। अगर आप ध्यान से पढ़ोगे सब कुछ समराइज डेट में, जैसे एक वैकेंसी आई, वैकेंसी में सीटें एलोकेट कर दी जाती हैं कि इस कैटेगरी का मिनिमम इतना बच्चा होना चाहिए, इस कैटेगरी का इतना बच्चा होना चाहिए, इस कैटेगरी का इतना बच्चा होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने सौ सीट निकाली, सौ में से हमने कहा कि भाई दस ई डब्ल्यू एस का कर दो, जो भी पच्चीस तीस होते हो वो आपने कर दिया, ओबीसी के कर दिए, पीडब्ल्यूडी के कर दिए, एस सी एस टी के कर दिए कुछ। अब देखो चालीस हमारे ओपन में होने चाहिए, बाकी कैटेगरी वाइज में ओपन में कम हो तब भी चलेगा, लेकिन हाँ ध्यान रखना है कि जो कैटेगरी वाइज हैं ये सीटें फुल होनी चाहिए, इसमें वैकेंसी नहीं होनी चाहिए। अब मान लीजिए पहली बार हमने जो वैकेंसी निकाली और एग्जाम लिया गया, अब ये सीटें फुल हो गई, यानी जितने जितने रिक्वायर्ड कैंडिडेट थे हमको उस कैटेगरी वाइज उतने पूरे हो गए, और हमको सेकंड लिस्ट निकालनी है। सेकंड लिस्ट वाले बच्चे कहाँ पे आएंगे, ओपन कैटेगरी में होगा। आप किसी भी कैटेगरी से होइए, ओपन कैटेगरी में आइए। इसीलिए ओपन कैटेगरी का क्या होता है, कट ऑफ डाउन हो जाता है सेकंड लिस्ट में हमेशा, इसमें कोई भी मतलब दुविधा वाली बात नहीं है। तो रही सेकंड की। अब इसमें देखोगे आपका सबका अपना अपना कट ऑफ आया हुआ है, और इसमें सबसे ज्यादा अगर कट ऑफ देखोगे तो 126 ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का रहा है। तो जितने भी लोग दो चार लोगों से हमारी कनेक्शन में थे जो 119, 121 ऐसे करके बता रहे थे, है ना, तो आप लोगों का के लिए आ, और दो तीन लोगों के मैसेज वैसे आए हैं क्वालिफाई होने के, तो जो लोग भी क्वालिफाई हुए हैं उनके लिए all the best. Next thing ये है कि Common Cadre की हम लोग वैकेंसी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बट अभी तक सॉलिड न्यूज़ कोई अपडेट उस तरीके से नहीं आई है। हाँ, ये सेकंड लिस्ट देख करके अंदाजा लगाया जा रहा है कि हाँ इस पर वो रिलायबल हैं, और नेक्स्ट महीने में यानी इसी अक्टूबर के एंड तक हमको एक ज़बरदस्त अपडेट मिलने वाली है, हम लोग को मिल जाएगी इसके बारे में, Common Cadre के बारे में। और जैसे ही अपडेट मिलेगी तभी हम लोग बैच या कुछ भी लॉन्च करेंगे, बेवजह आपसे मतलब हम नहीं चाहेंगे कि बैच लॉन्च हो। नेक्स्ट थिंग देखिए ये वाला, ये क्या है, दो दो हज़ार चौबीस, ये क्या है देखो यहाँ पे क्या है, airport authority of India AAI announce the final list of candidate provisionally selected for the post of junior executive engineering under the advertisement, कौन सा था 2024 का दूसरा एडवर्टाइजमेंट बेस्ड ऑन GATE 2024 के स्कोर के हिसाब से। इसमें ध्यान रखें कि कुछ ट्रेड्स के पहले से आ चुके थे, आर्किटेक्चर के और एक दो मतलब पोस्ट के बचे हुए रह गए थे, यानी आर्किटेक्चर और आईटी का दो का बचा रह गया था, जिसका अभी अभी जस्ट थोड़ी देर पहले ही अपडेट हुआ है वेबसाइट पे। तो देखो ये कट ऑफ इसका रहा है, electrical, civil, electronics, information technology, architecture, electronics, ये इस तरीके से डेटा उन्होंने दिया है, अलग अलग करके दिया है। तो हमने इसमें थोड़ा वर्क किया है और फिर आपके पास में लेके आए हैं ताकि आपको एकदम निश्चिंत होकर के आप देख पाए। हाँ, अगर कहीं भी त्रुटि आपको लगती है तो ज़रूर हमें इंटीमेट करें, मैं एक ह्यूमन बीइंग हूँ, एरर्स हमसे हो जाते हैं, अक्सर होते हैं, तो इसमें आपको साथ देना है।
तो इसमें अगर आप देखेंगे तो इलेक्ट्रिकल में कुल सेलेक्टेड कैंडिडेट्स कितने हैं, 106 बच्चे ऐसे हैं जो इलेक्ट्रिकल में सेलेक्ट हुए हैं, 90 सिविल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में 234, 12 आईटी में और आर्किटेक्चर में 3 बच्चों को क्वालिफाई किया गया। कुल 445 बच्चे हमारे अकॉर्डिंग जितना हमने समझा उसको इतने दिखाई दिए, ठीक है। और सीटें कुल टोटल जो थी चार सौ पंचानवे सीटें थी, यानी कि काफ़ी सीटें अभी रही नहीं गई, यानी उनको कैंडिडेट ही नहीं मिला। इसे जो नील वाला है इसमें कैंडिडेट ही नहीं थे, तो कैंडिडेट ही नहीं थे तो इसलिए खाली रह गई। अब कोटा वाली जो सीटें रहेंगी वो तो दूसरा कोई भर नहीं देगा, तो कोटा वाली काफ़ी सीटें खाली रह गई हैं क्योंकि उसमें उतने कैंडिडेट उनको मिले नहीं। तो ये तो हो गई हमारी जो गेट के थ्रू VACANCY थी, जो कि अब फाइनलाइज हो गई, सबका लिस्ट पहुंच गया है। अब सबको खाली खाली क्या करना है, जाके फट से ज्वाइनिंग करनी है। क्या करना है, खाली खाली ज्वाइनिंग करनी है और कुछ रह वह नहीं गया है इसमें। कौन सा, गेट वाले बेस पे। तो इनकी ज्वाइनिंग की बहुत जल्दी ही मतलब वाया मेल इनको इंटीमेट कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है एडवर्टाइजमेंट नंबर जो साउदर्न रीजन का आया था ना, एक 2023 का साउदर्न रीजन का जो आया था, जिसमें क्या क्या पूछा गया था, senior electronics, junior assistant account office and junior assistant accounts, फिर फायर सर्विसेज। तो ऐसे चार ट्रेड थे, इनका क्या आया था, VACANCY आया था, जिसमें देखो इलेक्ट्रॉनिक्स का आ गया, यानी नॉमिनेटेड फॉर द इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जो बच्चे हैं उनका आ गया है, यानी इलेक्ट्रॉनिक्स वाला जो है सीनियर ऑफिसर इनका आ गया। ट्रेनिंग पीरियड इनका 11 वीक का, 11 वीक, चार तिया बारह होते हैं, यानी 3 माह का लगभग ट्रेनिंग पीरियड घटा कर दिया गया, जो पहले कभी 6 महीना हुआ करता था। और ये कहाँ होगा, सिविल एविएशन ट्रेनिंग कॉलेज यानी कि सी ए टी सी, जिसकी बात आप लोग करते रहते हो, और कहाँ पे, प्रयागराज में ही इनका होने वाला है। अब कई बच्चे इस हैरत में हैं, सर इनका चल रहा है, इसका मतलब मेरा तो VACANCY अब डिले हो जाएगा, हमारा रिजल्ट बाद में आएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि इन सबके ट्रेड अलग अलग हैं। तो उसमें आप कभी कैंपस जाके तो देखिए, बड़ा है, विशाल है, उसमें कई सारे ट्रेनिंग्स मल्टीपल जो है चलते रहते हैं, अलग एक ही साथ में साइमल्टेनियसली। ऐसी कोई बड़ी भी दिक्कत नहीं है। जो अलग अलग कोर की है उनका अलग अलग सेगमेंट ही है, ठीक है। जहाँ एटीसी की ही अगर देखोगे तो दो ट्रेनिंग साइमल्टेनियसली चल सकती हैं, एक मॉर्निंग में एक इवनिंग में, बात समझ पा रहे हैं? लेकिन तीन नहीं चल पाएंगी अभी, तो उससे कोई दिक्कत नहीं आने वाली। Onwards there after 4 week of OJT training, यानी कि ऑन जॉब ट्रेनिंग, जो भी स्टेशन पे उनको पोस्ट किया जाए। दूसरा, फाइनलाइज्ड कैंडिडेट जो हैं, यानी इसमें जो फाइनलाइज्ड कैंडिडेट हैं, ये सुनिए, फाइनलाइज्ड एन टू लिखा हुआ है, केवल 2 कैंडिडेट हैं फाइनलाइज्ड। किसमें, जो सेकंड वाला आपका VACANCY है, यानी ऑफिस वाला, ये ऑफिस के लिए है, यानी कि इसमें ऑफिस वाले ट्रेड में, ऑफिस में केवल 2 कैंडिडेट फाइनलाइज्ड हुए हैं। 2 कैंडिडेट्स क्या होंगे, फाइनलाइज्ड हुए हैं। इसमें कितने कैंडिडेट्स फाइनलाइज हुए हैं पहले वाले में? पहले वाले में हमको लग रहा है लगभग, I am not quite sure about the number, आप ज़रूर उसको देखिएगा। आई थिंक 25 हैं इसमें, इसमें आई थिंक 25 हैं, 25 कैंडिडेट हैं इलेक्ट्रॉनिक्स वाले में जो बुलाए गए हैं, और इसमें दो कैंडिडेट बुलाए गए हैं। अकाउंट्स और फायर सर्विसेज का अभी भी ज्वाइनिंग लिस्ट नहीं आया है, अवेटेड है, ठीक है। हाँ, डीवी वगैरह हो चुकी है, लेकिन इनका भी फाइनल लिस्ट नहीं आया है, जो कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं अगले चार से पाँच दिन के अंदर इनका आ जाएगा, ठीक है। अब आइए छोटे छोटे मुद्दे पर बात करते हैं। मेन मुद्दे की बात, जो भी लोग अभी तक जुड़े हुए हैं इसी टाइम को स्टैम्प कर दीजिएगा, जो कि बाकी न्यूज़ के बारे में बात कर रहे हैं। जैसे हम बात करने वाले हैं अभी एटीसी के बारे में कि एटीसी में क्या है ज्वाइनिंग से रिलेटेड क्राइटेरिया भी, और बहुत सारा हड़कंप मचा हुआ, बहुत सारे र्यूमर्स हैं, तो उस पर हमने एक बार बात कर ही लिया है। लेकिन जो अभी का अपडेट है, अभी के अपडेट के हिसाब से टेलीग्राम अगर चैनल आप खोल करके देखोगे, कौन सा at the rate A I underscore A T C, ये आप खोल के देखोगे चैनल को टेलीग्राम पे तो आपको अपडेट मिल जाएगा वैसे, लेकिन आप उसको ध्यान से देखिए। कुल मिला जुला के हमारे पास जो कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे एग्जाम में, वो थे, जो फॉर्म भरे थे वो थे लगभग ढाई लाख के आसपास, अपीयर हुए थे सवा लाख के आसपास में। कैंडिडेट जो बुलाए गए थे 693, यानी 693 लोग बुलाए गए डीवी के लिए, ठीक है। फाइनल लिस्ट जो हमारी आई वो 479 की आई, जिसमें 36 स्टार मार्क्स कैंडिडेट भी थे, ठीक है, 479 का आया। उसके बाद में आपको पता है कि 30 लोग इसमें से भी 30 कैंडिडेट्स ऐसे थे जिनको रिजेक्ट कर दिया गया। और रिजेक्ट किस आधार पे किया गया? वॉइस टेस्ट हो गया, मेडिकल टेस्ट हो गया, डॉक्यूमेंट रिलेटेड प्रॉब्लम हो गई, ऐसे करके कई सारे प्रॉब्लम होते हैं। तो 30 कैंडिडेट कुल मिला जुला के रिजेक्ट हुए। 90 कैंडिडेट्स ऐसे थे जो स्किप कर दिए टेस्ट को। क्या कर दिए? Skipped the test, skipped DV, यानी डीवी में गए ही नहीं। कितने? 90 नहीं गए। तो आप ऐसे देखो 120 यही हो गए, 16 और जोड़ दीजिए तो 136 तो यही हो गए। बात समझ पा रहे? कई कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो बाद में अवेलेबल रह नहीं जाते। अब समझिए 693 में से, है ना, 693 में से आप क्या घटाएंगे? 479। क्या बात समझ पा रहे हैं? 479, 13 में से 9 गया 4, 8 में 7 गया 1, और यहाँ पे 6 में से 4 गया 2, यानी कुल हमारे पास रिमेनिंग कैंडिडेट्स कितने हैं? 214। क्या बात समझ पा रहे हैं कितने हैं? 214। अब इस 214 में से आप क्या करिए, एक सौ छ-, एक सौ चौबीस और घटा दीजिए, यानी कि कितने घटा दिए? 9 3 12, 9 3 12 और 16 कितने हो जाएंगे? 120 और 16 136, 136 और घटाइए तो आपके पास देखिए 8, यहाँ 7, यानी 78 स्टूडेंट्स रिमेनिंग है, है ना। इसमें से अब ये 36 स्टार वाले जो रहे हैं वो भी घटा दीजिए, या मान लीजिए चलो उसको इंक्लूड कर लें कि भाई विदहेल्ड वाला है, चलो कोई बात नहीं, लेकिन ये मान के लिए 78 है। इन 78 में क्या लगता है कि 78 के 78 सारे अवेलेबल रहेंगे ही? जो बुलाए गए उनमें से तो 90 गए नहीं, तो आपको लगता है कि इसमें से भी अवेलेबल रहेंगे? यही 693 जो बुलाए गए थे इसमें से 90 पहुंचे ही नहीं वहां पे, समझ रहे हैं? 90 पहुंचे नहीं, यानी 600 बच्चे तो कुल पहुंचे ही थे, और उसके अलावा बाकी लोग जो गए तो गए, बाकी लोग मतलब कि जो रिजेक्ट किए गए, जो मेडिकली अनफिट रहे, ऐसे करके। तो ओवरऑल 78 स्टूडेंट्स ऐसे हैं अभी अवेलेबल जो शायद डीवी कराए हैं और उसके बाद वहां पहुंच नहीं पाए। 30 से 35 जो हमारा क्राइटेरिया अंदाजा कहता है वो 30 से 35 बच्चे ऐसे हैं जो डीवी के बाद में फाइनल लिस्ट में तो नहीं थे लेकिन इनकी पीवी हुई है, यानी 30-35 बच्चे ही और बचे होंगे मैक्सिमम जो डीवी होल्ड करे हुए हैं।
और रह रहे हैं, अभी बचे हैं। अब जैसे कुछ लोगों का कहना है सर रिवाइज रिजल्ट आ रहा है, ऑल दो यहाँ का कोई क्राइटेरिया नहीं है और हमने बहुत सारे लोगों से बात करी तो ये जैसे होता ना कि बहुत सारे ऑडियो, बहुत सारे आर टी आईज, बहुत सारी चीज़ें आप लोग भेजते रहते हो और बहुत सारा हमारे पास इकट्ठा हो गया और उसको देखने के बाद में एक अंदाज़ा ये लगा कि ज़्यादातर चीज़ें ऐसी हैं जो एक के ऊपर एक के ऊपर ऐसे तूल देती जा रही हैं और कुछ है नहीं उसमें। तो जस्ट इन केस मान लेते हैं दोनों सिनारियो कि नहीं रिवाइज होगा, नहीं रिवाइज अगर होता है तो एक्स्ट्रा कैंडिडेट्स बुलाए जा रहे हैं क्योंकि पीवी हुई है आगे एक्स्ट्रा लोगों की, तो इसका मतलब ये है कि बहुत सुपर डुपर चांस है, है ना, सुपर डुपर चांस है ये चीज़ कि जितने भी लोग हैं आप लोग, है ना, जितने भी लोग आप फाइनल लिस्ट में नाम आई है ये तो सेलेक्टेड है ही है, अगर रिवाइज नहीं होता तब भी, और प्लस मान के चलिएगा कम से कम चालीस लोग और जाएंगे, तीस से चालीस लोग और एक्स्ट्रा में जाएंगे जो उनको कॉल आएगा और वो उनका मेल आएगी और वो जाएंगे। नेक्स्ट थिंग ये भी बता दें आपको, चार से पाँच माह के भीतर ही या उसका छठवें माह तक आपका सेकंड लिस्ट भी इसमें अवेटेड रहेगा, ये भी फॉर श्योर है। अब बात कर लेते हैं, मान लो रिवीजन हो जाए तो रिवीजन के ग्राउंड्स क्या, ग्राउंड्स क्या क्या हैं आप लोग के जो आप लोग बता रहे हो। पहला ग्राउंड आप लोग दे रहे हो कि सर वो जो नितेश का केस वाला सिस्टम है उसकी वजह से हो सकता है एक मार्क्स सारे शिफ्ट वन में बढ़ जाए और शिफ्ट वन में सारे बच्चों का अगर एक मार्क बढ़ जाए तो इस पर दो डाउट आ रहा है। शिफ्ट टू शिफ्ट थ्री वाले कह रहे हैं सर उनका नंबर बढ़ जाएगा, वो ज़्यादा सेलेक्ट हो जाएंगे। और शिफ्ट वन की अपनी दलील क्या है, सर हमारा अगर नंबर बढ़ जाएगा तो नॉर्मलाइजेशन में हमारा वेटेज घट जाएगा, जो नॉर्मलाइजेशन में हम लोग छः नंबर आगे बढ़े, पाँच नंबर आगे बढ़े, अब वो घटेंगे, चार ही नंबर हम लोग बढ़ेंगे, तो ऐसा ना हो हम बाउंड्री पे ही निकल जाएं। समझ रहे हैं बात को। In total of the case fight किसकी है, इन्हीं तीस पैंतीस बच्चों की है। बात समझ पा रहे हैं, तीस पैंतीस बच्चों की ऑलरेडी वो बुलाए जा चुके हैं, पीवी के लिए बुलाए जा चुके हैं। तो ये बात मान के चलिएगा अगर रिवाइज रिजल्ट आया तो हर हाल में कट ऑफ और गिरना है, बढ़ना नहीं है। जो मेरा अंदाजा कहता है वो ये है। हम यहाँ आपको कोई उम्मीद देने के लिए नहीं है ना झूठी उम्मीद देने के लिए, मतलब मेरा ये है कि आप लॉजिकल होकर के इस चीज़ को ध्यान से सुने और ऑलमोस्ट जितना हम आप लोग को बताते हैं मोस्टली सही जाता है वैसे, तो थोड़ा सा भरोसा करें और थोड़ा सा अपना दिमाग लगाएं और इसको समझने की कोशिश करें कि इससे क्या होगा, कट ऑफ थोड़ी सी डाउन ही जानी है, ऊपर नहीं जानी है। अगर आप कहोगे कि शिफ्ट वन को लाभ हो रहा है तो शिफ्ट वन का ही कहना है कि उनको नुकसान हो रहा है। कुल मिला मिला के नल एंड वॉइड रहता है, नॉर्मलाइजेशन किसी का फायदा नहीं करता, इक्वलेंसी पे लेके आता है, इसलिए नॉर्मलाइजेशन कराया जाता है। तो कुल मिला मिला के ओवरऑल में अब नॉर्मलाइजेशन का कोई इफेक्ट विशेष आएगा नहीं, जो सेलेक्टेड है वो रहेंगे। हम नहीं कह सकते एक आध बच्चे का किसी का अगर कहीं कुछ सिनेरियो ऐसा बन रहा हो मेडिकल या किसी चीज़ का भी, तो हम नहीं कह सकते। अदरवाइज में हमारी संभावना कहती है कि बहुत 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 नेग्लिजिबल अमाउंट का चांस होगा कि कोई बच्चा बाहर होगा, है ना। बाकी सारे के सारे सब सेलेक्ट होंगे, एक्स्ट्रा बच्चे बुलाए जाएंगे, यानी कट ऑफ और डाउन होने के संभावनाएं ज़्यादा होंगी। तो थोड़ा सा थोड़ा सा कूल एंड काम रहिए, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, रिजल्ट आएगा। और ज्वाइनिंग जिस हिसाब से रफ्तार चल रही है, फटाफट से फटाफट से लिस्ट आ रही है सबकी ज्वाइनिंग वाली, आपकी तो आ ही चुकी है, तो उससे ये लग रहा है बहुत शीघ्र ही होगा। अगर रिवीजन नहीं हो रहा है तो बहुत जल्दी ही आ जाएगा, रिवीजन होना भी है तो भी बहुत जल्दी ही आने वाला होगा, वो भी बस दो चार छः दिन दस दिन एक्स्ट्रा लग जाए, अलग बात है, अदरवाइज तब भी आएगा, यानी आना तो है ही है। अब बात करते हैं ऐसे बच्चों की जो बाउंड्री पे हैं। बाउंड्री पे हैं वो ना इधर के हो रहे हैं ना उधर के हो रहे हैं, डिवस्टेशन इस बात के हैं लेके हैं कि अनसर्टेनिटी है सर, क्या करूं, पढ़ाई छोड़ दिया ये सब। अब देखिए आपके पास दो रास्ते होते हैं, जब भी आपके पास अनसर्टेनिटी होती है तो दो रास्ते होते हैं, इधर जिस पे आप कंट्रोल कर सकते हो, यानी आपके हाथ में है, और दूसरा आपके हाथ में नहीं है, बियॉन्ड आपके है, आप उस पर कुछ कर नहीं सकते। बियॉन्ड क्या है कि रिजल्ट में क्या होगा ये आपके बियॉन्ड में है, आपने जो करना था वो कर चुके हो, जो होना है वो वहाँ से होना, उसमें आपको कुछ लेना देना है नहीं। तो जो चीज़ बियॉन्ड पे है उसको लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान होना हमारे हिसाब से किसी के भी फायदे में नहीं होता। आप चाहे जो कर लोगे होना वही होगा जो उनको होना हो। आपने जो करना था आप कर लिए, टेस्ट में एक आध दो नंबर बढ़ा लेते तो अलग बात थी, लेकिन जितना भी पढ़ना था, जो समय समय था वो आपने किया, मेहनत किया, हो गया। अब बात आती है कंट्रोल की, किस पे आप कंट्रोल कर सकते हैं? कंट्रोल आप कर सकते हैं दूसरे रास्तों पर कि नेक्स्ट VACANCY एक्सपेक्टेड है उस पर कर सकते हैं अगर आपका मन रहा हो। कोई और पैरेलल VACANCY, अगर आपने ATC क्वालिफाई किया है, मेरी बात मानिएगा, कान खोल के ध्यान सुनिएगा, अगर आपने ATC क्वालिफाई किया है तो इसका मतलब यह है कि नॉन टेक में लगभग 50 के अप्रॉक्स आपने स्कोर किए हैं। That's a great score. यही नॉन टेक संबंधी कोई भी एग्जाम आप देंगे तो आप ध्यान रखिएगा कि क्वालिफाई करने के चांस आपके ज़्यादातर हैं। जेई वगैरह में अगर आप एलिजिबल हैं, आरआरबी जेई वगैरह में, ध्यान रखिएगा नॉन टेक बेस पे अगर आप प्रीलिम्स निकाल गए, मेंस में कुछ खास है नहीं, उसमें भी निकलेगा। मतलब हम इसलिए नहीं कह रहे हैं कि आपका निकलने की संभावना बन रही है ATC में, नहीं होगी, होने की संभावनाएँ प्रबल हैं और निकल निकलने की, एक भी आदमी के निकलने के चांसेस एकदम नेग्लिजिबल है। हमको तो नहीं लगता अपने आप से कि होना चाहिए, लेकिन हम एक बात कहते हैं आपसे, क्योंकि हम, हम आपकी जगह पे होते तो क्या करते? तो हमारे पास दो रास्ते होते, या तो हम करें कंट्रोल में जो चीज़ें हैं उस पर ध्यान दें, या तो जो कंट्रोल में नहीं है उसके लिए तहलका मचाएं। तो अब देखो, जो कंट्रोल में नहीं है उसको लेकर के छोड़ दो, रोज़ व्हाट्सएप पे लफद्दर होगी, उसको इग्नोर करो। हमने सारे चैट ऑप्शन ऑफ कर दिए हैं, इसी एक ग्रुप में खाली ज्वाइन करना जो CAREER WAVE वाला है, और जब जो भी ज़रूरी चीज़ होगी, जहाँ भी अपडेट आएगी, हम आपको डाल देंगे। आपको कोई अपडेट मिले आप हमको डायरेक्टली डीएम करोगे, हम आपसे बात ज़रूर करते हैं, जानते ही हो, तो बात करके फाइनलाइज करके हम उसको डाल देंगे। That would be more beneficial to you guys, okay. तो ये क्या है, बियॉन्ड वाले को भूल जाओ, जो कंट्रोल में उसको तो एक आध एग्जाम देते रहो, अपना एंजॉय करते रहो। अगर कोई भी दिक्कत है, मान लीजिए कोई आपने गलत स्टेप उठा लिया कि आप जॉब कर रहे थे, आपने छोड़ दिया, तो जिंदगी में ही खत्म नहीं होती। पहली बात तो ये है कि एग्जाम फाइनलाइज होगा, इस बात का मतलब निश्चिंतता रखें, चांसेस बहुत ज़्यादा है, बहुत नेग्लिजिबल चांस है कि कोई एक आध बच्चा कहीं गलती से किसी बात पे बाहर हो रहा हो, बात समझ पा रहे हैं? लेकिन फिर भी, लेकिन फिर भी ये मैं कहूँगा कि ऐसा नहीं कि दो महीना आपने एक्स्ट्रा वेट कर लिया तो आपकी पूरी करियर या ज़िंदगी खत्म हो गई। फ्रस्ट्रेशन बस इसी बात का है कि जो अनिश्चितता है, अनसर्टेनिटी है, है ना। हो सकता है कि अगर डेट दे देते कि भाई अगले साल होगी नवंबर में ज्वाइनिंग, आप निश्चिंत होकर के खेल कूद रहे होते, अगले साल का दे देते तब भी, लेकिन क्योंकि क्लियर नहीं है इसीलिए आप परेशान हैं और कोई वजह नहीं है। दूसरी बात, अगर आप प्रीवियस रिकॉर्ड देखेंगे तब भी हम लोग लेट नहीं है, टाइम फ्रेम में ही है, हर बार ऐसे ही टाइम लगता था, ठीक है, आप पूछ के देखिए सबसे। दूसरा, इस बार में ही केवल इलेक्शन रहा, हर बार में इलेक्शन नहीं आया था ज्वाइनिंग के टाइम पे, तो इलेक्शन का भी एक फैक्टर बढ़ा रहा है। तो डेस्परेट मत हो जाइए, पाँच महीना हो गया, हो चार महीना रहा, मैं पूरा जोड़ता हूँ, मेरे से चार महीना आता है, आप लोगों से पाँच महीना कंप्लीट आता है, आप लोग का छः छः महीना आठ आठ महीना कुछ बच्चे बोल दे रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं, चार पाँच महीने नॉर्मल सी, कौन सी ऐसी VACANCY है चार पाँच महीने के अंदर ज्वाइन करती है के अलावा, और कभी भी कुछ उल्टा पलटा बोलने से बचिए। आप किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म पे जब आप गलत बोलते हैं तो वही आप ही लोग जाओगे वहाँ पे, है ना? तो अच्छी चीज़ नहीं है। हर बहुत तगड़े तरीके से काम ये लोग करते हैं और आप इस तरीके से कभी मतलब ब्लेम मत करिए। एक रेपुटेड ऑर्गेनाइजेशन है, हमेशा से रही है और अभी तक तो हमको कभी नहीं मिला ऐसा कुछ। कई बार लोगों ने कहा भी, लेकिन हमने अपने स्तर पर जाँच पड़ताल जितना भी हमको रिसोर्सेज मिले मिला तो हमेशा बेस्ट निकला है, ठीक है? तो ट्रस्ट अपने आप पे करिए, इन्वायरमेंट पे करिए। आपको लगता है कि और एक ऑप्शन बी लेके चलना चाहिए, प्लान बी लेके चलना चाहिए, आप लेके चलिए, लेकिन बाकी लोगों को परेशान ना करिए। जो कूल है, काम है, वो पंद्रह दिन एक महीना और वेट करना चाहते हैं, वेट कर लें दो। जो आपको प्लान बी आज शुरू करना होगा, पंद्रह दिन एक महीने बाद कर लेना, क्या फर्क पड़ता है? जब अगर आपकी ज़िंदगी पहले से यहाँ पे है तो थोड़ा सा और हो जाएगी, कोई फर्क विशेष नहीं पड़ेगा। लेकिन आप यहीं पे चेंज वेंज कर वर के बाद में ज्वाइनिंग आ गई, अब क्या करूँ, लफड़ा दुनिया भर का पाल लिए, परेशान सब दुनिया भर को कर लिए, क्या फ़ायदा मिलेगा? आप ही से मैं कनेक्ट होऊँगा बाद में, आप ही बताओगे सर हो गया मेरा, लड्डू लेके आओगे, है ना? तो एक बड़ी सी हम लोग पार्टी ऑर्गेनाइज करेंगे यहाँ पे, एक थीम ऑर्गेनाइज्ड, सब लोग आइएगा, जिस दिन भी ज्वाइनिंग आएगी उसी के आसपास में ही एक पोल करके हम लोग प्लान करेंगे, सभी लोग आइएगा, जितने लोग अपने स्टूडेंट्स हैं वो भी, जो अपने स्टूडेंट नहीं है सब भी, ठीक है? और मिलजुल के बढ़िया से अच्छा सा मना उना के फिर जाइएगा, ओके? चलिए, तो ये हो गया है AAI ATC के बारे में, ज्वाइनिंग के बारे में। अब आती है VACANCY, अपडेटेड VACANCY कि अब कब VACANCY आ रही है, इसको लेकर के बड़ी समस्या चल रही है कि कब आएगी कब आएगी। जैसा कि हमने अपडेट किया था आपको कि पचपन सौ के आसपास में वैकेंसीज एक्सपेक्टेड इन्होंने डाली थी, कब? दो हज़ार पच्चीस में। दूसरी जो आठ सौ चालीस पोस्ट थी ये कब की थी? दो हज़ार चौबीस की, मतलब तेईस में ही श्रृंखला शुरू हो गई थी, चौबीस में फाइनलाइज हो गई। मतलब निकालना है तो आपको भी श्योर है, ये नहीं है कि कोई हवा में एक बोल रहा है। इन आठ सौ चालीस वैकेंसीज में अगर आप देखोगे तो अपने जेई वाले जो एक डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होते हैं उसमें है दो सौ पंद्रह पोस्ट। अब आप कहोगे सर इसके ऊपर, इसके ऊपर वाली जो VACANCY है वो होगी प्रमोशन से। कौन प्रमोट होके जाएगा? यही प्रमोट होके जाएँगे। तो उसी टाइम पे इनका जैसे प्रमोशन हुआ उसमें दो सौ तीस, तो यहाँ हो जाएँगी चार सौ उनतालीस के आसपास पोस्ट टोटल, मतलब माना जा रहा है कि चार सौ उनतालीस पोस्ट के आसपास आपको ATC दिखेगी अगली वाली VACANCY में, चार सौ उनतालीस प्लस दिखेगी, उससे कम नहीं। तो हम एक तो देख रहे हैं कि तत्काल में जब भी आ जाए, मतलब इसका कोई क्लियर फ्रेम नहीं है, ज्वाइनिंग वाइनिंग को लेकर के थोड़ा सा ये लग रहा है संभावना कि हो सकता है डिले हो जाए, लेकिन नोटिफिकेशन को लेके अपने दिमाग में रेडी रहिएगा कि कभी भी आ सकती है, हो सकता है एक महीने में आ जाए, हो सकता है थोड़ा सा डिले भी हो जाए, मतलब प्रारूप वाइज सब कुछ सेट है। एच आर एकदम देख ही रहे हो आप, धड़ा धड़ धड़ा रोज नोटिफिकेशन, आज इनका डीवी का लिस्ट आ रहा है। पिछले महीने से लेकर के, यानी अक्टूबर से लेकर के, सितंबर से लेकर के इस अक्टूबर तक का दौर देखो वेबसाइट पर जाकर के, आपको ऐसे तर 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 बहुत सारे दिख रहे होंगे धड़ाधड़ नोटिफिकेशन कि ये डीवी कराओ, डीवी कराओ, डीवी, डीवी हो रही है, और इधर तुरंत इनके प्रोविजनल सेलेक्टर सेलेक्टर सारा फाइनलाइज करके मैं बता रहा हूँ कि अक्टूबर एंड तक सारी वैकेंसीज ये फाइनलाइज कर डालेंगे जैसे स्पीड से चल रहे हैं। अक्टूबर एंड में किए, नवंबर में देखिएगा ड्राफ्टिंग होगी पूरी, टाइम टेंटेटिव शेड्यूल भी आपको दिखेगा कि कब कब क्या क्या होने की संभावना बन रही है, और फिर खाली बचेगा आपको खाली खाली एग्जाम देने का टाइम।
और एग्जाम देते समय आपको ध्यान रखना है जितनी प्रिपरेशन आपकी रहेगी उतना ही बेहतर है। तो अगर समय से आपने अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दी, आपको पेपर के बारे में पता है, आप प्रीवियस ईयर पेपर देखोगे, एप्लीकेशन में फ्री में अवेलेबल है, एप्लीकेशन अपना डाउनलोड करिए CAREER WAVE का, उसमें एक टाइल होगी ई बुक नाम से या प्रीवियस ईयर पेपर नाम से, उस पर क्लिक करोगे उसमें सारे प्रीवियस ईयर पेपर होंगे। बाई नाउ लिखेगा लेकिन आप क्लिक करोगे फ्री में अवेलेबल है, दिखाता है बाई नाउ, लेकिन बाई नाउ करने पैसा नहीं लगेगा, फ्री में ही मिलेगा। वो उसमें होता ही फ्री का ऑप्शन दिख, मतलब बटन जो है वो बाई नाउ करके ही आता है, वो फ्री नहीं दिखता, या ओपन का बटन था नहीं, तो इसलिए ऐसा है। तो आप उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपका एक्सेस मिल जाएगा, और जैसे ही एक्सेस मिल जाएगा आप देख के एक दो पेपर देखोगे तो आपको इतना मज़ा आएगा कि कहने नहीं कि हाँ बहुत आराम से हम लोग क्रैक कर सकते हैं, इस बात का आपको भान होगा। और आप खुद से पढ़ोगे तब भी होगा, सपोर्ट लोगे तब भी होगा। खुद से पढ़ के एक हफ्ते दो हफ्ते ट्राई कर लेना, अगर लगेगा कि हाँ कर ले जाओगे दैट्स गुड, हमसे तब भी जुड़े रहना। और अगर आपको लगता है कि आपको गाइडेंस या कुछ की जरूरत है, CAREER WAVE would be a better option for you as per the records, as per my belief and your trust. Trust करिए तभी जुड़िए, ओके। तो ये तो हो गई बात हमारी अगली वाली वैकेंसी की जो कि संभावना पूरी है। और ये जो पचपन सौ है किसकी है, इसमें Common Cadre भी इंक्लूडेड है, इसमें ATC भी इंक्लूडेड है नेक्स्ट ईयर का, इसमें फायर सर्विसेज जैसे पोस्ट भी हैं जो फायर ऑफिसर वगैरह के पोस्ट भी हैं। टोटल साढ़े पाँच हज़ार वैकेंसी नेक्स्ट ईयर टारगेट करके ये चल रहा है कि 2025 में हम साढ़े पाँच हज़ार वैकेंसीज लगभग पूरी कराएंगे। फिर उसके बाद छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, उनतीस तक का टाइम फ्रेम बनाया गया है कि हाँ ATC की देखो इतनी इतनी पोस्टें इस साल में निकलेंगी, मतलब उतनी ही इन्होंने प्लानिंग कर रखी कब कब कितने एयरपोर्ट लॉन्च हो रहे हैं, इनॉग्रेट हो रहे हैं, उसी के आधार पे प्लानिंग करी गई है। तो we are expecting a very charming growth in the aviation sector as well as in aviation careers. तो अगर आप मान लीजिए ग्रेजुएशन में हैं, just in case second year third year में आपको कोई भाई बहन पढ़ रहा हो, तो उसको ज़रूर ये बताइएगा कि आने वाले तीन चार सालों में इसका एक बूम आने वाला है, सैलरी में, पैकेज में, स्टाइल में, हर चीज़ में। तो वो कोशिश करे कि थोड़ा सा इसको ऐसे टारगेट रख के चले। कोई बहुत बड़ी जॉब तो है नहीं, मतलब टफ तो है नहीं, पर salary wise, opportunity wise, promotion wise, है ना, किसी बच्चे से पूछे जो सेलेक्टेड हो तो वो आपको बताएं। अभी नहीं, जो उन लोगों से नहीं जो अभी तुरंत सेलेक्ट हुए हैं, अभी ज्वाइन नहीं हुए, तो फ्रस्ट्रेट हैं, आपको परेशान आप खुद और हो जाओगे, ठीक है। जो पिछली बार सेलेक्ट हुए थे, ज्वाइन कर चुके हैं, वो काम आपको मिलेंगे। जो इस बार सेलेक्ट हो रहे हैं वो अभी ज्वाइन नहीं पाए हैं और अनसर्टेनिटी की वजह से थोड़ा सा परेशान है कि कब होने वाली है, तो उनसे नहीं अभी पूछिएगा, वो तो वही हो गया ना, नमक घाव पे नमक डालने वाली बात हो जाएगी आपके लिए। तो कुल मिला जुला के बात इतनी सी है कि लगातार हम लोग को अपॉर्चुनिटी दिख रही है। अगर आपके पास एज क्राइटेरिया भी अवेलेबल है तो तन मन धन से जुड़ जाइए। अगर आपकी एज क्राइटेरिया अगर मान लीजिए नहीं साथ दे रही है, ऐसा लग रहा है, तो अपना रिस्क एवेल्युएशन करिए कि क्या आपको आगे बढ़ना चाहिए कि नहीं बढ़ना चाहिए। कोई भी सर्टेन डेट, जैसे आप कह रहे हो कि मेरा फरवरी में खत्म हो जाए, कोई कह रहा है मार्च में खत्म हो जाए, कोई कह रहा है नवंबर में खत्म हो जाए, कोई अक्टूबर, तो ये डजेंट मैटर कि कब एग्जैक्ट डेट का जब प्लान है तो आपका एक अपना पर्सनल कॉल होगा, क्योंकि कोई गारंटी से नहीं बता पाएगा यही एग्जैक्ट डेट है।
ऑल दो अब तो जब भी चांस है कि कभी आ जाए, लेकिन फिर भी अगर डिले हो गया तो क्या करोगे आप? आप उसी को लेके चलोगे तो। तो इसीलिए आप अपने से थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहिए, नोटिफिकेशन जैसे आएगा जंप कर जाइएगा, ठीक है। और जिन लोग के पास में टाइम लाइन है, टाइम फ्रेम है, वो ज्वाइन कर लें, उनको अपना <clears throat> कोर्सेज के ज़रिए पढ़ सकते हैं, अपने से पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, लेकिन हम कहेंगे डेफिनेट तरीके से पूरा पढ़ के ख़त्म कर लीजिए, अगर समय रहे मिल जाएगा तो। <clears throat> अगर समय मिल जाता तो पढ़ के पूरा ख़त्म कर लिया और उसका बीच बीच में रिवीजन करते रहे, जैसे एग्जाम आया मारे कॉन्फिडेंस में गए और निकाल के चले आए। जैसे पिछली बार वाले बच्चे क्या थे, मार्च से पढ़ रहे थे, एग्जाम सत्ताईस दिसंबर को हुआ था, वो दो बार बैच खत्म कर चुके थे, तो उनको क्या करना पड़ा, बस खाली एक छोटा सा रिवीजन किए, लेके पहुंच गए एग्जाम में, कॉन्फिडेंस में निकाल के आए। जो नए बच्चे आए थे, आखिरी आखिरी में आए थे, वो पढ़ने का टाइम नहीं पाए, रिवाइजन रिवीजन दूर की बात है, एक कोई मॉक दिया, कोई चार मॉक दिया, उसमें कहाँ सिलेक्शन आएगा। और जिनका लास्ट में सिलेक्शन आता है उनका मैं क्रेडिट भी नहीं लेता हूँ, मुझे पता है वो पहले से पढ़े होंगे, बस लास्ट में थोड़ा बहुत असिस्टेंट मिल गया हो तो अलग बात है। तो मेन चीज़ यही है कि समय से शुरू करना, शुरू करके ख़त्म कर लेना है, उसके बाद अगर एग्जाम में जब भी आए फटाफट से कर लेना है। और आना संभव है कि बहुत जल्दी ही आ जाए, जब भी आ जाए, बस इतना समझ के चलिएगा, प्रिपेयर्ड रहिएगा मेंटली कि अगर आता है तो। फिलहाल में जो चांस है, उम्मीद है, वो अक्टूबर नौ एंड तक थोड़ा सा कम लग रहा है, लेकिन हाँ नवंबर में संभावना पूरी बन रही कि मिड नवंबर तक हम लोग को देखने को मिल जाए। तो ऐसा नहीं मैं टाल रहा हूँ डेट को, मेरे आधार पर नहीं, बस समझ लो कि यही टाइम है, इसी टाइम पे ही आना था, मिड अक्टूबर के बाद हमने बताया था ना, तो संभावना पूरी वही है। लेकिन बस इतना ध्यान रखिएगा कि कब आएगा, एग्जैक्ट डेट नहीं हमने बताया था ना, एग्जैक्ट डेट अभी कंफर्म है, जब भी आ जाए, ठीक है। तो रेडी रहिए, प्रिपेयर्ड रहिए, बढ़िया ध्यान रखिए। इधर उधर अगर कहीं भी कोर्स का मन आए तो बहुत सोच समझ के ही कहीं का कोर्स परचेस करिएगा। मैं दावे से कह रहा हूँ, एक सिंगल सिलेक्शन किसी कोर्स वोर्स से बहुत किसी अदर प्लेटफॉर्म का है नहीं, जल्दी दिखेगा नहीं, तो सोच समझ के ज्वाइन करिए कहीं भी, नहीं तो आप सस्ते महंगे के चक्कर में इधर उधर में ऐसे फंस जाएंगे कहीं और फिर अपना टाइम बर्बाद कर लेंगे और कोई भी आपको बरगला जाएगा। तो कोशिश ये करिए कहीं भी जुड़िए, श्रद्धा से जुड़िएगा, सोच समझ के एनालाइज करके जुड़िएगा। ओके, सो आज के लिए इतनी अपडेट थी। अगर कोई और अपडेट चाहिए तो हमने बता दिया आपको Common Cadre, हाँ Common Cadre की VACANCY के बारे में नहीं होता है, वो भी एक्सपेक्टेड है, लेकिन हाँ ये माने चलेगा कि एक महीने बाद सॉलिड न्यूज़ आएगी। जब भी सॉलिड न्यूज़ आएगी तभी हम आपको उस बारे में पूरा अपडेट देंगे। फिलहाल ध्यान रखना है कि लगभग ऐसा माना जा रहा है कि फाइनलाइज रहेगी, यानी कि Common Cadre मतलब एयरपोर्ट ऑपरेशंस, तो इसी यही नाम इसका है। तो एयरपोर्ट ऑपरेशन की VACANCY एकदम एक्सपेक्टेड है जब भी आ जाए, बात समझ पा रहे हैं। लेकिन हाँ ऑब्जर्वेशनल पीरियड में चल रहा था तो अब फाइनलाइज्ड है, सेकंड लिस्ट आ ही गई, उसी पे हम लोग वीडियो आज बना रहे हैं। तो जब भी इसकी VACANCY आ जाए तो थोड़ा तैयार रहिएगा, लेकिन फिर भी अभी तत्काल में कोई उम्मीद नहीं है इधर एक दो महीने में, लेकिन हाँ उसके बाद में जैसे हमारे पास सॉलिड न्यूज़ होगा हम आपको ज़रूर अपडेट करेंगे। ओके, सो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। वीडियो बहुत छोटा सोचते बनाने के लिए, लेकिन बड़ा बन गया, उसके लिए माफ़ करिएगा। कमेंट सेक्शन में अपने जो भी डाउट हो गए बता दीजिएगा। एक्सपेक्टेड VACANCY के बारे में हमने दोनों बात कर ही ली है, ज्वाइनिंग के बारे में बात हो ही गई, Common Cadre के बारे में बात हो ही गई, और जितनी वैकेंसीज थी उनकी धारा ज्वाइनिंग चल रही है, इसका स्पीड देख करके आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि एचआर ग्रुप कितने तगड़े परफॉर्मेंस के साथ में काम कर रहा है पिछले दो महीने से और इस समय, है ना। तो आप जो नोटिफिकेशन देखते हो प्रोविजनल सिलेक्टेड, वो ऐसे नहीं होता है, उस पर बहुत रिसर्च करना पड़ता है, है ना। <laughs> तो काफ़ी मेहनत कर रहे हैं सब एक से बढ़ के एक तरीके से। इवन आप जब बात करोगे किसी से, अगर बात भी होगी तो आप देखोगे सामने वाला फ्रस्ट्रेट दिखता है, क्योंकि आपसे ज़्यादा वो मेहनत कर रहा है, आपसे रहा नहीं जा रहा है। मैं आपकी भी दर्द समझता हूँ और वो भी समझते हैं आपकी दर्द। थोड़ा सा रुक जाएंगे, काम रहेंगे तो आपको एक बेहतर रिजल्ट के साथ में एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी भी दिखेगी। So wish you all the best, keep smiling, keep happy. अगर आपको हमसे किसी भी बात पे नाराज़गी हो, किसी बात से आप नहीं सहमत हो, तो ज़रूर हमें मैसेज करिएगा, व्हाट्सएप पे डायरेक्टली डीएम कर दीजिएगा। मेरा नंबर क्या है, nine zero two six six seven four seven four six. इस पर आप डीएम कर दीजिएगा instead of putting it in the comment. हम ज़रूर आपका रिप्लाई करेंगे, आपसे बात भी करेंगे, और शायद आप बात करेंगे तो ज़्यादा काम एंड कूल रहेंगे, क्योंकि आप कमेंट में कुछ भी उल्टा पलटा करेंगे, बेवजह आप भी परेशान होंगे, चार लोग और भी परेशान होंगे, वो अच्छी चीज़ नहीं है। आप डायरेक्टली हमसे बात करें, that would be great. तो keep take care of yourself, अपने हेल्थ का ध्यान रखें, बढ़िया सोते होते रहें, बढ़िया पढ़ाई वढ़ाई करें, बढ़िया खाएं पिए, बढ़िया एक्सरसाइज करें। Bye bye, take care.